आज हम कक्षा नवीं व दसवीं में सम्मिलित विषय अपठित बोध का अध्ययन करेंगे, जिसके अंतर्गत हम अध्ययन करेंगे Apathit Gadhyansh का। अपठित अपठित अर्थात जो पहले पढ़ा ना गया हो। अपठित, अ जमा पठित से बना है। अ उपसर्ग का अर्थ है बिना, अर्थात पढ़े बिना। अपठित जो पहले पढ़ा ना गया हो। अ जमा पठित अर्थात जो पहले न पढ़ा गया हो। अपठित बोध एक ऐसी विधा है जिससे शिक्षार्थियों में समझने की क्षमता का विकास होता है। पठित सामग्री के आधार पर तो प्रश्नों के उत्तर देना सरल है, पर अपठित सामग्री के आधार पर उत्तर देना थोड़ा सा कठिन है। अतः अपठित बोध को समझकर तथा गहराई में पहुंचकर ही इससे संबंधित प्रश्नों के उत्तर दिए जा सकते हैं। यह एक प्रकार का मानसिक व्यायाम है। आइए देखते हैं अपठित क्या है। अपठित का अर्थ है जो कभी पढ़ा नहीं गया। इस प्रकार का गद्यांश पाठ्यक्रम से जुड़ा नहीं होता, अर्थात यह आपकी पाठ्य पुस्तकों में से सम्मिलित नहीं होता, अपितु इसके अतिरिक्त जो आपने पहले नहीं पढ़ा वहां से लिया जाता है और अचानक ही पढ़ने के लिए दिया जाता है। इसके क्या लाभ हैं? इससे यह परखा जाता है कि छात्र गद्यांश की विषय वस्तु को किस सीमा तक समझ रहे हैं, अर्थात वो उस अपठित सामग्री को कितना ग्रहण कर रहे हैं, कितनी उनकी समझने की क्षमता उससे विकसित हो रही है। अपठित बोध की व्यावहारिक जीवन में बहुत उपयोगिता है। क्यों उपयोगिता है? क्योंकि किसी भी भाषा का क्या लाभ है कि हम उसे बोलने और समझने में सक्षम हो सकें। जब हम पहले से पढ़ी हुई सामग्री को ना पढ़कर किसी अन्य सामग्री को भी पढ़ते हैं, किसी अपठित सामग्री का अध्ययन करते हैं, तो वह कितनी समझ में आ रही है इस बात पर निर्भर करता है। यही कारण है कि अपठित बोध को सम्मिलित किया गया है। इससे विद्यार्थियों की बौद्धिकता में वृद्धि के साथ-साथ विषय को ग्रहण करने की क्षमता का विकास होता है कि आप उस विषय को कितना समझ पा रहे हैं, उस भाषा से कितने परिचित हैं। इससे विद्यार्थियों में भाषा की संरचना, व्याकरण, शिल्प ज्ञान और बोध के अतिरिक्त शब्दकोश में भी वृद्धि होती है, क्योंकि वहां पर आपके पास सीमित पाठ्यक्रम ना होकर एक विस्तृत क्षेत्र होता है जिसमें विभिन्न शब्दों, विभिन्न प्रकार की संरचनाओं, व्याकरणिक प्रकार्यों इत्यादि की जानकारी होती है और आपको उसमें अपनी बौद्धिक क्षमता का प्रयोग करना पड़ता है, ना कि रटे रटाए ज्ञान का।
Apathit Gadhyansh को पढ़कर लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय या बहुविकल्पीय प्रश्नों अर्थात एमसीक्यू या बहुविकल्पीय अंशों अर्थात मल्टीपल चॉइस आइटम्स एमसीआईज प्रश्नों के उत्तर लिखते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना पड़ता है। अब ये कुछ बातें यहाँ दर्शाई गई हैं, कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं जिनके विषय में जानकर आप समझ पाएंगे कि Apathit Gadhyansh को किस प्रकार हल करना है, उसके प्रश्नों के उत्तर किस आधार पर देने हैं। गद्यांश को दो तीन बार ध्यान से अवश्य पढ़ें। जब भी गद्यांश आपके परीक्षा पत्र में सम्मिलित होता है तो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि आप उस गद्यांश को दो तीन बार ध्यान से पढ़ें, उसका अर्थ एवं भाव हृदयंगम करें, उसके भाव को समझने का प्रयास करें, अर्थ भी समझें, साथ ही भाव को भी समझें कि यह गद्यांश किस भाव को लिए हुए है, किस भावना के आधार पर यह कहा गया है। तीसरा बिंदु है, गद्यांश के मुख्य विचारांशों को रेखांकित करें। फिर महत्वपूर्ण है कि उस गद्यांश में जो महत्वपूर्ण विचार हैं उन्हें रेखांकित करना है, अंडरलाइन करना है। शीर्षक का चयन करते समय प्रथम या अंतिम पंक्ति पर विशेष ध्यान दें। जब शीर्षक चयन करना होता है उस समय आप प्रथम और अंतिम पंक्ति पर भी विशेष रूप से ध्यान देंगे। प्रश्नों को ध्यानपूर्वक पढ़ना चाहिए ताकि गद्यांश में से उचित उत्तर को लिखा जा सके। अब प्रश्न ध्यान से समझें कि क्या पूछा जा रहा है। कई बार बच्चे ऐसा भी कर देते हैं कि प्रश्न पढ़ा, उससे मिलते जुलते जो शब्द गद्यांश में मिले वहां से आपने तीन पंक्तियां ली और लिख डाली उत्तर के लिए। तो यह संभव नहीं है कि सिर्फ वही शब्द मिलते जुलते शब्दों के आधार पर ही उसका उत्तर पूर्ण हो जाए, अपितु जैसा प्रश्न पूछा गया है उसके अनुसार ही उत्तर लिखा जाना चाहिए। अगला है क्रम संख्या का अवश्य ध्यान रखें। कई बार बच्चे क्रम संख्या का ध्यान नहीं रखते, आगे पीछे कर देते हैं। तो खास तौर पर बहुविकल्पीय प्रश्नों का जब आप उत्तर लिख रहे हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जब आप कर रहे हैं, तो उसमें विशेष रूप से ध्यान देना है कि किस प्रकार आपकी क्रम संख्या है उसे ध्यान से लिखें। वैसे तो दोनों में ही आवश्यक है, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय या बहुविकल्पीय में, परंतु बहुविकल्पीय में खास तौर पर इस बात का अवश्य ध्यान रखना चाहिए। फिर है बहुविकल्पात्मक प्रश्नों तथा उनके विकल्पों को ध्यानपूर्वक पढ़ना चाहिए, जिससे सही विकल्प का चुनाव कर सकें।
यदि बहुविकल्पीय प्रश्न है तो उन प्रश्नों के जो विकल्प दिए गए हैं उनमें कई बार बहुत न्यूनतम अंतर पाया जाता है कि कौन सा उसका अत्यंत उपयुक्त उत्तर है। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है और उसी सही विकल्प का आपको चयन करना है। फिर है प्रश्नों के विकल्प का चुनाव करते समय इस बात का अवश्य ध्यान रखना चाहिए कि चुना गया विकल्प सबसे शुद्ध एवं सटीक हो। बिल्कुल सही होना चाहिए, वो सटीक होना चाहिए, सबसे शुद्ध होना चाहिए कि तीन विकल्प भी और बाकी के मिलते जुलते हो सकते हैं, परंतु उनमें से अत्यंत उपयुक्त ही उसका उत्तर माना जाएगा। इस प्रकार आपने जाना कि अपठित किसे कहते हैं और Apathit Gadhyansh को हल करते समय किन बातों का हमें ध्यान रखना है। आइए अब हम अध्ययन करेंगे किस प्रकार के प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं Apathit Gadhyansh के अंतर्गत। अभ्यास प्रश्न एक देखते हैं। निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। इस प्रकार का प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है। अब गद्यांश है, घर वालों से शिष्ट व्यवहार करना उतना ही जरूरी है जितना कि बाहर वालों से। घर में दूसरों का ख्याल रखने और अच्छा व्यवहार करने से नजदीकी और अपनापन बढ़ता है। विनम्रता का मतलब है अच्छी तहजीब का पालन। खुद को संतुष्टि देने के साथ ही विनम्रता और शिष्ट व्यवहार के और भी कई फायदे हैं, किंतु फिर भी लोग विनम्रता का पालन नहीं करते। कठोर और असभ्य लोग थोड़े समय के लिए सफल हो सकते हैं, मगर ज्यादातर लोग ऐसे व्यवहार वालों से दूर रहना चाहते हैं और आखिरकार ऐसे लोग नापसंद किए जाते हैं। बच्चों को बचपन से ही विनम्र व्यवहार की शिक्षा दी जानी चाहिए ताकि बड़े होकर वे सभ्य, समझदार और दूसरों का ख्याल रखने वाला बन सकें। एक बार विनम्र व्यवहार सीख लें तो वह उम्र भर साथ रहता है। यह दूसरों का ख्याल रखने और संवेदनशील होने के नजरिए को दर्शाता है। ऐसी बातें बहुत छोटी और साधारण लगती हैं, लेकिन इंसान को बहुत दूर तक ले जाती हैं। उदाहरण के लिए कृपया, शुक्रिया, धन्यवाद, मुझे क्षमा कीजिए जैसे चंद शब्द जादू का असर दिखाते हैं। अब प्रश्न है, शिष्ट और अच्छा व्यवहार क्यों आवश्यक है?
उत्तर होगा, शिष्ट और अच्छे व्यवहार से नजदीकी व अपनापन बढ़ता है। शिष्ट व्यवहार घर और बाहर दोनों स्थानों पर करना चाहिए। इससे इंसान के व्यक्तित्व की प्रशंसा होती है। इस प्रकार का उत्तर आप देंगे। दूसरा प्रश्न है, विनम्रता में प्रयुक्त उपसर्ग बताते हुए विनम्रता का अर्थ लिखिए कि विनम्रता शब्द में उपसर्ग कौन सा प्रयुक्त हुआ है? तो इस विनम्रता शब्द में उपसर्ग प्रयुक्त हुआ है वी और मूल शब्द है नम्रता और वी इसका उपसर्ग है। विनम्रता में वी उपसर्ग का प्रयोग किया गया है और विनम्रता का अर्थ है अच्छी तहजीब के साथ बात करना। तीसरा प्रश्न है, कठोर और असभ्य लोगों का जीवन पूर्ण रूप से सफल क्यों नहीं होता? उत्तर होगा, कठोर और असभ्य लोग थोड़े समय के लिए भले ही सफल हो जाएँ, किंतु ऐसे लोगों से लोग दूर रहना पसंद करते हैं। लोग उन्हें नापसंद करते हैं। ऐसे लोगों को अपने व्यवहार के कारण हानि उठानी पड़ती है। चौथा प्रश्न है, बच्चों को बचपन से ही कैसी शिक्षा दी जानी चाहिए और क्यों? उत्तर होगा, बच्चों को सभ्यता और समझदारी की शिक्षा दी जानी चाहिए, जिससे वे बड़े होकर सभ्य और अच्छा व्यवहार करें। बच्चे ऐसी शिक्षा पाकर दूसरों का ख्याल करेंगे तो सबके प्रिय बनेंगे। ऐसी शिक्षा का परिणाम अच्छा होता है, यह इंसान को बहुत आगे ले जाता है। अगला प्रश्न है, किन शब्दों में जादू का असर होता है और क्यों? कृपया, शुक्रिया, धन्यवाद, मुझे क्षमा कीजिए, ऐसे शब्दों में जादू का असर होता है क्योंकि इन्हें बोलते ही सामने वाला शांत हो जाता है और उसका क्रोध मिट जाता है। अगला है, विनम्र शब्द का विलोम बताइए। विनम्र शब्द का विलोम शब्द बताना है और विनम्र का विलोम होगा उद्दंड। अगला इसका ख भाग है, गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक दीजिए। इन गद्यांश के लिए उपयुक्त शीर्षक है शिष्ट व्यवहार। तो देखा आपने कि किस प्रकार के प्रश्न Apathit Gadhyansh के आधार पर पूछे जाएँगे, जो इस अपठित गद्यांश से लिए गए हों। साथ ही कुछ व्याकरणिक भाग भी इसमें सम्मिलित होता है। जैसा आपने देखा यहाँ विलोम शब्द, उपसर्ग, इस प्रकार के प्रश्न भी पूछे गए हैं। अगला उदाहरण देखते हैं।
अत्यधिक प्रदूषित हो चली गंगा में अब साधु संत भी डुबकी लगाने से बचने लगे हैं। गंगा अत्यधिक प्रदूषित हो गई है, जिसके कारण अब साधु संत भी उसमें डुबकी लगाना पसंद नहीं करते। फैक्ट्रियों के प्रदूषित पानी, कीटनाशक व रासायनिक खाद का बढ़ता प्रयोग, घरेलू सीवर का गंदा पानी आदि गंगा प्रदूषण के लिए जिम्मेदार तो हैं ही, हमारे धार्मिक अंधविश्वास भी गंगा को प्रदूषित करने के लिए कम जिम्मेदार नहीं है। क्या रासायनिक पदार्थों से बनी देवी देवताओं की मूर्तियों का विसर्जन गंगा को प्रदूषित नहीं करता? रासायनिक पदार्थों, केमिकल से बनी हुई जो देवी देवताओं की मूर्तियां भी बनाई जाती हैं, तो क्या उनका विसर्जन भी गंगा को प्रदूषित नहीं करता? क्या हमारे गंगा स्नान करने से हमारे ही शरीर की गंदगी से गंगा प्रदूषित नहीं होती? इसी तरह क्या गंगा किनारे शवदाह करने से गंगा प्रदूषित नहीं होती? यदि आप वास्तव में गंगा को प्रदूषण से मुक्त कराना ही चाहते हैं तो सरकार के प्रयासों के साथ-साथ जनता को भी धार्मिक अंधविश्वासों से बाहर निकालने हेतु अलख जगाएं। सरकार को उसकी जिम्मेदारी सौंपने मात्र से ही आपकी जिम्मेदारी समाप्त नहीं हो जाती। अपने ही देशवासियों को बताएं कि जिन कार्यों से गंगा प्रदूषित होती है, उस कार्य से हमारा प्रत्येक देशवासी स्वयं को विरत रखे, अर्थात ऐसे कार्यों से दूर रहे। तो पहला प्रश्न है, साधु संत भी गंगा में डुबकी लगाने से क्यों बचने लगे हैं? उत्तर होगा, गंगा के अत्यधिक प्रदूषित होने के कारण साधु संत भी गंगा में डुबकी लगाने से बचने लगे हैं। दूसरा प्रश्न है, गंगा प्रदूषण के लिए जिम्मेदार प्रमुख कारक क्या हैं? कौन से ऐसे कारण हैं जिनके कारण गंगा प्रदूषित हो रही है, जो कि इस गद्यांश में बताए गए हैं? वो जिनमें पहला है, गंगा प्रदूषण के लिए जिम्मेदार प्रमुख कारक हैं क फैक्ट्रियों का प्रदूषित पानी, ख घरेलू सीवर का गंदा पानी, ग कीटनाशकों व रासायनिक खाद का बढ़ता प्रयोग। फिर तीसरा प्रश्न है, हमारी धार्मिक मान्यताएं गंगा प्रदूषण में कैसे सहायक हैं? हमारी धार्मिक मान्यताएं भी गंगा प्रदूषण में सहायक हैं। रासायनिक पदार्थों से बनी देवी देवताओं की मूर्तियों का गंगा में विसर्जन, गंगा किनारे शव दाह करना आदि कार्य गंगा प्रदूषण को बढ़ावा देते हैं।
अगला प्रश्न है, गंगा को प्रदूषण से मुक्त करने के लिए क्या करना होगा? उत्तर होगा, गंगा को प्रदूषण से मुक्त करने के लिए सरकार के प्रयासों के साथ जनता को भी प्रयास करना होगा। धार्मिक अंधविश्वासों को समाप्त करने के लिए लोगों में चेतना जगानी होगी। ऐसे कार्यों पर रोक लगानी होगी जिससे गंगा प्रदूषित होती है। और इस प्रकार अगला प्रश्न है, अलख जगाना मुहावरे का वाक्य प्रयोग कीजिए। अलख जगाना अर्थात चेतना जगाना, उनमें जागरूकता जगाना। वाक्य प्रयोग यहाँ किया गया है। बाबा रामदेव ने जड़ी बूटियों से निर्मित दवाइयों के प्रति जनता में अलख जगाई। और अगला प्रश्न है, रासायनिक से मूल शब्द और प्रत्यय अलग कीजिए। रासायनिक रासायनिक शब्द में प्रयुक्त मूल शब्द और प्रत्यय अलग करना है। तो रासायनिक शब्द में मूल शब्द है रसायन, अर्थात केमिकल, रसायन, और प्रत्यय है इक। यहाँ पर प्रयुक्त एक प्रत्यय है, ये ई और क, और शब्द है, मूल शब्द है रसायन। आप जानते हैं प्रत्यय क्या है? वे शब्दांश अर्थात शब्द के अंश जो किसी शब्द के पीछे लगकर उसका अर्थ बदल देते हैं। और यहाँ उपसर्ग प्रयुक्त किया था। उपसर्ग क्या है? वे शब्दांश जो शब्द के आगे लगकर शब्द के मूल अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं। इस प्रकार यहाँ उपसर्ग का प्रयोग हुआ है विनम्रता में। वी उपसर्ग है और ता प्रत्यय है। और यहाँ रासायनिक शब्द में रसायन मूल शब्द है और एक प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। परीक्षा में कई बार बहुविकल्पीय प्रश्न भी पूछे जाते हैं Apathit Gadhyansh के आधार पर। आइए देखते हैं इसके कुछ उदाहरण। सूरज काले बादलों से धीरे-धीरे निकलने लगा था। जंगल में से गुजरने वाली नदी में खड़ा अर्धे दान में लीन एक संन्यासी मन ही मन सोच रहा था। अर्धेदान अर्थात नदी में खड़े होकर वह प्रार्थना कर रहा है, सूरज को जल दे रहा है। तो वह संन्यासी मन ही मन सोच रहा था, हे ईश्वर तुम प्रकाशमान हो, तुम ही धरती पर होने वाले अंधकार के संहारक हो, यानी उसको नाश करने वाले हो। धरती का अंधेरा तुम नष्ट करते हो, परंतु इस धरती पर होने वाले लोगों के मन के अंधेरे को तुम कब दूर करोगे? कि तुम प्रकाश करते हो, इस धरती का अंधेरा हरते हो, परंतु जो लोगों के मन में अंधकार है, मन में अंधेरा है, उसे कैसे दूर करोगे? उसे कब दूर करोगे? उसे घट घट में रमे राम के दर्शन कब होंगे? घट घट में अर्थात सर्वत्र व्याप्त, हर जगह हर कण में जो ईश्वर बसते हैं उनके दर्शन कब होंगे? हे दया निधान, मुझे विश्वास है कि दुनिया को घेरने वाले अशांति के दावानल को सिर्फ तुम ही शांत कर पाओगे। कि वो कहते हैं कि मुझे विश्वास है दुनिया को घेरने वाले अशांति के दावानल को, कि अशांति रूपी आग जो सर्वत्र फैली हुई है उसको सिर्फ तुम ही शांत कर पाओगे। शांति के विधान के लिए मैं अपना तप, सुख और स्वर्ग सब न्योछावर करने के लिए तैयार हूँ। कुछ भी करो पर इस दुनिया में अमन एवं शांति का साम्राज्य फैला दो। मैं ऐसी सुंदर दुनिया देखना चाहता हूँ जहाँ सिंह की पीठ पर खरगोश खेलता हो, उकाब की गोद में सांप सोया हो। उकाब एक पक्षी है जो चील से भी बड़ा होता है, एक पक्षी का नाम है उकाब। तो उकाब की गोद में सांप सोया हो और सभी जग एक हो, यानी कि एकता इस संसार में इतनी व्याप्त हो कि सभी शांतिपूर्वक रहें, ऐसा मनोभाव लिए हुए ये गद्यांश है। आइए देखते हैं इसका पहला प्रश्न। काले काले बादलों से धीरे धीरे निकलने लगा था चांद, ख प्रकाश, ग सूरज और घ अंधकार। तो काले काले बादलों के बीच से क्या निकल रहा है? ग सूरज। उत्तर के रूप में आप लिखेंगे ग सूरज। दूसरा है, अर्धे दान में लीन थे एक, क पुजारी, ख गृहस्थ, ग आदमी और घ संन्यासी। तो इसका उपयुक्त उत्तर है घ संन्यासी। तीसरा है, धरती पर फैला अंधेरा कौन नष्ट कर सकता है? क ईश्वर, ख चांद, ग प्रकाश और घ बिजली। कि अंधेरा नष्ट करने में प्रकाश और बिजली भी कर सकते हैं, परंतु धरती पर सभी जगह अंधेरा फैला है तो उसे एक दूर करने की क्षमता कौन रखते हैं? इसमें अत्यंत उपयुक्त उत्तर के आधार पर उत्तर होगा क ईश्वर।
चौथा प्रश्न है, दावानल का अर्थ है आग, अग्नि, अशांति या जंगल की आग। तो दावानल है जंगल की आग। अगला प्रश्न है, संन्यासी शांति के लिए न्योछावर करने को तैयार है, तप से त्याग, सुख एवं स्वर्ग, स्वर्ग और शांति, या तप, सुख और स्वर्ग। तो अत्यंत उपयुक्त उत्तर है इसका घ, तप, सुख और स्वर्ग। ये सब न्योछावर करने के लिए तैयार हैं, जैसा कि यहाँ स्पष्ट दिया गया है कि मैं अपना तप, सुख और स्वर्ग सब न्योछावर करने के लिए तैयार हूँ। तो इस प्रकार हमने देखा कि बहुविकल्पीय प्रश्न के आधार पर किस प्रकार के प्रश्न Apathit Gadhyansh में पूछे जाते हैं और उन्हें किस प्रकार हल करना है। आइए देखते हैं एक अन्य उदाहरण। उन्होंने गांधी की जीवनी पढ़ी और प्रण किया कि आगे वह मांसाहार छोड़ देंगे। यह आसान नहीं था, यह वह जानते थे। ऐसे प्रण चंद दिनों में ही टूट जाते हैं, लेकिन इस बार की बात अलग थी। बस उन्होंने ठान लिया था। यूनिवर्सिटी ऑफ हर्टफोर्डशायर के प्रोफेसर रिचर्ड बाइजमैन ने एक शोध में पाया कि 88% लोग प्रण पूरा करने में विफल रहते हैं, कि 88% लोग अपना प्रण पूरा नहीं कर पाते। जो वो सोचते हैं, जो वो ठानते हैं कि हमें ये अपना निश्चय पूरा करना है, तो 88% पूरा नहीं कर पाते, उसमें विफल हो जाते हैं। वाइजमैन कहते हैं, असफलता इसलिए मिलती है कि एक तो हमारे लक्ष्य सार्थक नहीं होते, दूसरे वह क्षमता से बाहर होते हैं। कि वो हम सोच लेते हैं कि हम ऐसा करेंगे, परंतु वो सार्थक भी नहीं हो पाते और हमारी क्षमता से बाहर होते हैं। उनके अनुसार सार्थक लक्ष्य का मतलब है विशिष्ट, मापने योग्य, वास्तविक और समय सीमा के अंदर पूरे होने वाले लक्ष्य। तो किस प्रकार का वो उनके अनुसार सार्थक लक्ष्य क्या होना चाहिए कि विशिष्ट, मापने योग्य, जिसे विशेषता के आधार पर हम माप सकें कि हमने कितनी सफलता उसमें प्राप्त की है, वास्तविक और समय सीमा के अंदर पूरा हो। जिस समय एक हम टारगेट बना के चलते हैं कि हमें ये इतने टाइम में पूरा करना है, तो उस समय में ही वो पूरा होना चाहिए, यही हमारा सार्थक लक्ष्य होगा।
लेकिन स्थिति इसके विपरीत अधिक होती है। हम प्रण लेते हैं और उसे एक कोशिश में पूरा करने की सोचते हैं, जो हमें और पीछे धकेलती है। दरअसल ज्यादातर प्रण अगंभीरता के साथ यूँ ही ले लिए जाते हैं कि हम गंभीर स्थिति में नहीं होते, सीरियस नहीं है हम उस बात के लिए, लेकिन हमने प्रण ले लिया, तो वही एक रुकावट पैदा होती है। दरअसल ज्यादातर प्रण अगंभीरता के साथ यूँ ही ले लिए जाते हैं और यह पहली रुकावट के बाद ही दम तोड़ देते हैं कि जरा सी कोई असुरक्षा हुई, रुकावट आई और वो वहीं पर उस प्रण ने अपने प्राण त्याग कर दिए, अर्थात वो वहीं पर समाप्त हो गया, उससे आगे हमने प्रयास ही नहीं किया उस बात को आगे बढ़ाने के लिए। मनोविज्ञानी टिमोथी विल्सन कहते हैं कि हमारा पिचानवे प्रतिशत व्यवहार अवचेतना में तय होता है। ये व्यवहार ही आदत है। इन्हें खत्म करना आसान नहीं होता। इन्हें दबाने से अधिक आसान है दूसरी अच्छी आदत विकसित कर उसे मात देना। कि हम अवचेतना में तय करते हैं, हमारा व्यवहार हम सोच कर नहीं करते, लेकिन वो अपने आप हो जाता है, व्यवहार नेचुरल है, वो हो रहा है। तो ये व्यवहार ही हमारी आदत है और आदत को समाप्त करना, खत्म करना मुश्किल है, आसान नहीं है। तो इसलिए हमें उस आदत को ना दबाकर एक अच्छी आदत को विकसित करना है। अपना ध्यान हम उस आदत को दबाने में केंद्रित ना करें, अपितु एक अच्छी आदत विकसित करें, उनका ये मानना है। अच्छी आदत विकसित करने में मदद करती है इच्छा शक्ति और पुनरावृत्ति। तो इच्छा शक्ति और पुनरावृत्ति वहां विकसित हो रही है इच्छा शक्ति के आधार पर और पुनरावृत्ति। ये दो मुख्य प्रकार हैं जैसे जिसके आधार पर एक अच्छी आदत को विकसित किया जा सकता है। तो जब तक आप प्रण को दोहराएँगे नहीं तब तक नए न्यूरल कनेक्शन नहीं बनेंगे और ना ही नई आदत बन पाएगी। कि जब तक आप एक अच्छे प्रण को दोहराएँगे नहीं, जब तक आप उसको रिपीट नहीं करते रहेंगे बार-बार कि आपने क्या प्रण लिया था, उसको किस प्रकार पूरा करना है, तब तक नए न्यूरल कनेक्शन नहीं बनेंगे और न ही नई आदत बन पाएगी। इस बात को वैज्ञानिक आधार भी मिल चुका है कि हम वैसा ही बनते हैं जैसा सोचते हैं, कि जैसा हम बन रहे हैं वैसा ही सोचना है, समानता होनी चाहिए। The temptation of innocence living in the age of entitlement के लेखक पास्कल ब्रकनर कहते हैं कि हमें एक बड़े प्रण को छोटे-छोटे हिस्से में बांटना चाहिए।
पास्कल ने यह भी कहा है कि मामूली लगने वाले संकल्प भी निभाए जाने पर कोई अमूल्य उपहार जरूर देते हैं और यह अमूल्य उपहार गुटखा छोड़ने पर भी मिलता है और व्यायाम की आदत बनाने पर भी। तो इस प्रकार एक आ, बुराई को छोड़ा गया है और एक अच्छाई को अपनाया गया है। अब देखते हैं इस पर आधारित प्रश्न। पहला है, हमारे अधिकतर प्रण चंद दिनों में ही क्यों टूट जाते हैं? इसके विकल्प दिए गए हैं, क भावुकता में लिए जाने के कारण, ख गंभीरता से न लिए जाने के कारण, ग क्षमता से बाहर होने के कारण और घ जल्दबाजी के कारण। तो उपयुक्त उत्तर है ग क्षमता से बाहर होने के कारण। यही कारण है कि प्रण चंद दिनों में टूट जाते हैं। जैसा कि ऊपर अभी पढ़ा कि प्रण क्यों टूट जाते हैं, कि वो क्षमता के अनुसार नहीं लिए जाते, जितना आप कार्य करने का सामर्थ्य है उसके आधार पर नहीं लिए जाते, उससे बाहर लिए जाते हैं, तो वह प्रण टूट जाता है। दूसरा है, मनोविज्ञानी टिमोथी के अनुसार प्रण की अपेक्षा क मस्ती बेहतर है, ख अनुशासन जरूरी है, ग नई आदत को विकसित करना चाहिए, घ कोई बात गंभीरता से नहीं लेनी चाहिए। तो उपयुक्त उत्तर है ग भाग, नई आदत को विकसित करना चाहिए। तीसरा प्रश्न है, प्रण को बार-बार दोहराना क्यों आवश्यक है? क याद रखने के लिए, ख नई आदत बनाने के लिए, ग लोगों को बताने के लिए, घ दूसरों को समझाने के लिए। तो क्यों आवश्यक है? हमने पढ़ा था कि एक नई आदत को अपनाना है कि जब तक आप प्रण को दोहराएंगे नहीं तब तक नए न्यूरल कनेक्शन नहीं बनेंगे। तो नई आदत को अपनाने के लिए ये आवश्यक है, इसलिए इसका अत्यंत उपयुक्त विकल्प है ख। अगला है, हम वैसे ही बनते हैं क जैसा चाहते हैं, ख जैसा देखते हैं, ग जैसा बोलते हैं और घ जैसा सोचते हैं। तो अत्यंत उपयुक्त उत्तर है घ जैसा सोचते हैं। अगला प्रश्न है, कनेक्शन शब्द है क तत्सम, ख तद्भव, ग देशज और घ आगत।
तो किस प्रकार का शब्द है? तत्सम कौन से होते हैं शब्द? तत्सम शब्द वे हैं जो संस्कृत से ज्यों के त्यों हिंदी में प्रयुक्त किए गए हैं। वो उसी आधार पर हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं जैसे कि संस्कृत में प्रयोग हो रहे हैं। तद्भव शब्द कौन से हैं? तद्भव वे शब्द हैं जो संस्कृत से रूप बदल कर हिंदी में प्रयुक्त हुए हैं। जैसे अग्नि हम संस्कृत में कहते हैं, तत्सम शब्द है अग्नि, और इसी का तद्भव रूप अगर हम लिख रहे हैं तो लिखेंगे आग। और देशज शब्द क्या है? देशज जो आम बोलचाल के शब्द हैं। घ आगत शब्द कौन से हैं? आगत जो विदेशी भाषाओं से आए हुए शब्द हैं, उर्दू, फारसी, अंग्रेजी आदि भाषाओं से जो शब्द आए हैं वे आगत शब्द कहलाते हैं। तो कनेक्शन कैसा शब्द है? ना वो तत्सम शब्द है, ना तद्भव है, ना देशज है, तो वो है आगत शब्द, इसलिए अत्यंत उपयुक्त उत्तर है घ। तो इस प्रकार आपने देखा कि बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर किस प्रकार चुने जाने चाहिए, उनका सही विकल्प किस प्रकार चुनना चाहिए। इसके साथ ही दीर्घ उत्तरीय या लघु उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर किस आधार पर Apathit Gadhyansh में से चुने जाने चाहिए।